आप हैं रोशन लाल जी मुझे ये कहने में बहुत खुशी हो रही है कि आपने जहाँ जहाँ भी काम किया है या काम को करवाया है वहाँ वहाँ सुरक्षा रूपी मशाल को हमेशा रोशन करने का प्रयास किया है अब आप सुनिये आपकी कहानी आपकी जुबानी आज से लगभग 35 साल पहले मैंने कैटिगरी वन के रूप में कोल इंडिया को जॉइन किया था और आज मैं लखनपुर OCP से फोर मैन इंचार्ज के रूप में सेवा निवरित हो रहा हूँ इसमें मेरे परिवार का एहम योगदान रहा है जिसका मैं हमेशा रिणी रहूँगा शुरू से ही मैंने स्वयम और अपनी टीम को पीपी पहनने के साथ-साथ प्रॉपर सेफटी के साथ कार्य करने के लिए प्रेरित किया जैसे अपने से बड़े अधिकारियों के आदेशों का पालन करना शटडाउन प्रॉसीजर को पूरी तरह से फॉलो करना शटडाउन लेने के पश्चाथ जाबी को अपने पास रखना ओवरहेड लाइन में कार्यक करते समय हमेशा सीडी का उप्योग करना डिस्चार्ज रॉड से लाइन के दोनों सिरों को चेक करके उसे कनफर्म करना हैंड ग्लैब्स का उप्योग करना और पोल के उपर कार्यकरते समय हमेशा सेफटी बेल्ट का उप्योग करना जब मैं फोर्मेन इंचार्ज के रूप में कार्य कर रहा था तो मैं हर रोज अपनी टीम को सेफटी टॉक के साल साथ उनके कार्यों को फिस्तार पूर्वक उनको समझाने के पश्चाथी कार्य में लगाता था भल स्वरूप मुझे आज अत्यांत खुशी हो रही है कि मेरी जॉइनिंग से लेकर रिटायर्मेंट तक ना तो मुझे और ना ही मेरी टीम को कभी भी किसी प्रकार का जोखिम उठाना पड़ा हो और इसका मुझे कारण था एलेक्टरिसिटी रूल के साथ साथ एसोपी एवं सीओपी का पूर्णता अक्षर चाप पालन करना और करवाना